हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सबके लिए एक मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने में जो रियल वाला labour pain होता है वो कैसा होता है। जैसे आपको पता है ना कि प्रेगनेंसी में फॉल्स labour pain भी आते हैं। जब आप प्रेगनेंसी के आठवें और नौवें महीने में कदम रखते हैं तो आपको फॉल्स labour pain आने शुरू हो जाते हैं। अब कई महिलाएं क्या होती हैं, इन दोनों में फ़र्क नहीं समझ पाती हैं और डॉक्टर के पास पहुंच जाती हैं, क्योंकि क्या होता है कि प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर मतलब कि सातवें महीने से आपकी बॉडी डिलीवरी के लिए तैयार होना शुरू कर देती है, जिस वजह से आपकी बॉडी में कॉन्ट्रेक्शन आने स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे कि पेट में कई बार हल्का फुल्का दर्द होता है और आपको लगने लगता है कि labour pain शुरू हो गया है और आप तुरंत डॉक्टर के पास भागते हैं। तो अब आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि जो डॉक्टर के पास जाने वाला labour pain होता है वो कैसा होता है और घर में वेट करने वाला labour pain जो होता है वो कैसा होता है। मतलब कि जो फॉल्स labour pain होता है ना, वो मिलता labour pain से ही है, वैसे ही होता है, लेकिन कुछ इसमें डिफरेंस होता है। वो डिफरेंस आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आप भी अगर बार बार हॉस्पिटल के चक्कर नहीं लगाना चाहते, मतलब जो आपका सही समय है हॉस्पिटल जाने का उसी टाइम आप हॉस्पिटल जाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि फॉल्स labour pain आखिर होता कैसा है। सबसे पहले इसकी पहचान होती है कि जो आपको पेन होंगे, मतलब कॉन्ट्रेक्शन या संकुचन जो आपको होंगे वो रेगुलर नहीं होंगे, मतलब आपको बार बार नहीं आएंगे, काफी गैप से आएंगे, आएंगे फिर गायब हो जाएंगे। चार घंटे के लिए गायब हो सकते हैं, पांच घंटे के लिए भी गायब हो सकते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये फॉल्स labour pain होते हैं। दूसरी इसकी पहचान होती है जैसे आपको कॉन्ट्रेक्शन मतलब फॉल्स labour pain आ रहे हैं और आप जैसे कि अपनी पोजीशन चेंज कर लेते हैं, आप वॉकिंग करने लगते हैं या पानी पी लेते हैं, तो ये पेन अपने आप ही चले जाते हैं, मतलब ये पेन फिर सही हो जाते हैं। इसके बाद तीसरी पहचान होती है फॉल्स labour pain की कि आपको जो दर्द होगा मरोड़ों के साथ वो केवल पेट में ही होगा, कमर में नहीं होगा। इसके बाद चौथी पहचान, जैसे ही आपको ये फॉल्स labour pain आएंगे तो आपके बच्चे की जो हलचल है वैसे वैसे और ज़्यादा तेज हो जाएगी, मतलब बच्चा ज़्यादा हलचल करने लगेगा जब आपको फॉल्स labour pain आते हैं तो। ठीक है, ये तो हो गई फॉल्स labour pain की पहचान। अब हम जानते हैं जो रियल वाला labour pain होता है उसकी क्या पहचान होती है कि जिस पेन में आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना है, क्योंकि अगर ऐसे पेन आते हैं तो मतलब आपकी डिलीवरी कुछ ही घंटों में होने वाली है। जैसे फॉल्स labour pain में क्या होता है, आते हैं तो अपनी पोजीशन आप चेंज कर लेते हैं, पानी पी लेते हैं तो वो सही हो जाते हैं, चले जाते हैं। बट रियल labour pain में ऐसा नहीं होता है। रियल वाले जो labour pain होते हैं वो कैसे होते हैं, आप कुछ भी एक्टिविटी कर लो, उन्हें आना है तो वो आएंगे, सही नहीं होंगे। तो ये तो हो गई पहली पहचान। दूसरी इसकी पहचान होती है कि जो रियल वाले आपको labour pain आते हैं उनकी जो शुरुआत है वो आपके बैक लोअर एरिया से होती है, मतलब आपके कमर से होती है। कमर में मरोड़ें आएंगी और कमर से घूम के मरोड़ें फिर आपके पेट तक आएंगी और ये दर्द फिर पैरों तक भी जाता है। तो इस तरीके का दर्द ही रियल वाला labour pain कहलाता है, जिसमें आपको हॉस्पिटल जाना होता है। इसके बाद रियल वाले labour pain की जो नेक्स्ट पहचान है वो कैसी है कि इनका जो दर्द का पैटर्न है वो सेट नहीं होता है, इनका जो दर्द है वो बढ़ता जाता है, पहले धीरे आएगा फिर बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। मतलब कि जो आपको कॉन्ट्रेक्शन आ रहे हैं वो फिर जल्दी जल्दी आने स्टार्ट हो जाएंगे और तेजी से आएंगे। इसके बाद चौथा सिम्टम, कई बार क्या होता है जब labour pain आते हैं तो बहुत सी लेडीज़ का वाटर ब्रेक भी हो जाता है, मतलब पानी रिसने लगता है प्राइवेट पार्ट से। तो ये भी एक पहचान होती है रियल वाले labour pain की। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप दोनों में अब अच्छे से डिफरेंस समझ गए होंगे कि जो फॉल्स labour pain है वो कैसा होता है जिसमें आपको हॉस्पिटल नहीं जाना है, और जो रियल वाला labour pain होता है वो कैसा होता है उसमें आपको हॉस्पिटल जाना है, क्योंकि उसमें फिर आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपके अब डाउट थोड़े से क्लियर हुए होंगे। मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में, अब तब तक अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए ऐसे ही ReshusVlogs YouTube channel. Bye bye, thank you.